हेलो फ्रेंट्स मैं हुशी इमा और आपकु सागती मेरी चैनल में आज में लेके आई हूँ बहुती यूनिक और आसान दरिका का टेस्टी वाला हेल्दी वाला एकदम मुलायम वाला आलू पराठा रेसिपी और भी बीना आठा गूंत के कैसे हाम आलू पराठा बहुती कम सम में बना सकते हैं एकदम मुलायम और टेस्टी वाला रेसिपी लेके आई हूँ फ्रेंट्स अगर मेरा रेसिपी आप लोगों को अच्छा लागे तो प्लीज लाइक कॉमेट और सब्सक्रीब करना बिल्कुल भी ना भुले और वीडियो को ना फूल वाच करिए कि करेंगे तो इसके लिए चाहिए आलू तो मैंने दू मीडियम साइज आलू को बोईल करके लिया है तो इसको छिलका क्लीन करके दिखिए इस तरीका से मैंने मैस करके लिया दिखिए पहले से मैंने मैस कर चुकी हूँ और बिल्कुल आलू को मैंने अभी ठंडा कर दिये तो बास इसमें मसाला बगरा यूज करेंगे तो बहुत ही सिम्पल मसाला यूज करेंगे तो यह देखिए मैंने चिली फ्लेक्स लिया हाप चामच करीब और उसके बाद इसमें जायेगी भुना हुआ जीरा पाउडर ये देखिए मैंने लिया भुना हुआ जीरा पाउडर लगते तो यह दिखे मैंने छोटा चामुच एक चामुच मैंने लिया छोटा चामुच से हल्दी पाओडर और यह रेड चिली पाओडर एक चामुच लिया और उसके बाद यह देखिए स्वादन हो जाई नमक अड़ कर दिया बास इसमें जाएगी कटा हुआ धनिया पत्ता और कुछ भी नहीं मिलाएंगे तो बस और अच्छा से मिक्स करेंगे हाथ से मिक्स करने से बहुत ही अच्छा से मिक्स हो जाता है तो एकदम स्मूध आलोगन एकदम स्मूध बनाएंगे एकदम स्मूध गुंठ लिया बगरा नहीं रहना चाहिए तो यह देखिए एकदम स इसमें मैदा का जगा आटा ले सकते तो दिखिये मैंने नमकाड कर दिया हाफ चामु छूटा चामु से और कुछ और ज्जॉयन लिया दिखिये तिन चार चूटकी करूब एक से certified देढ़ चामु इसमें ओयल मैंने मिला दिया और सुखा ही पहले mix करेंगे अच्छा से देखिए इस तरीका से सुखा पहले mix करेंगे उसके बाद गोल बनाएंगे तो यह देखिए मैंने अच्छा से mix कर दिया और इसमें जाएगी अभी आलू तो यह देखिए मैंने आलू को डाल दिया बस और अच्छा से आलू और अट तो देखिए मैंने कर्ची से इस तरीका से दबा दबा के अच्छा से मिक्स कर दिया यह देखिए अभी क्या करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी आड़ करके बेटर त्यार करेंगे एक साथ पानी ना आड़ करें नहीं तो पतला हो सकता है थोड़ा थोड़ा पानी आड़ करें और इस तरीका से एक better smooth better बना के त्यार करेंगे एकतम smooth घोल वा better बना के त्यार करेंगे तो देखिये धीरे धीरे मैंने पानी डालके mix कर दिया और इस तरीका चल Koll dal मिक्यरा जाहिए और यह देखिये better पुरा ready है तो यह देखिए परफेक्ट है बेटर पुरा रेडी तो इसलिए आलू कुना अच्छा से मीस करना चाहिए नहीं तो इसमें आलू अगुंठली अगरा आ सकता है तो पूरा मेल्ट हो गया देखिए पूरा मिक्स हो गया अच्छा से तो इधर मैंने प्यान जड़ा दिया उसको ना अच्छा से ब्रज से इस तरीका से ग्रिस कर देंगे चारी तरफ लगा देंगे इस तरीका से और उसके बाद पराठा से केंगे बा बेटर को इसमें देंगे बहुत ही आसान है फ्रेंस बहुत जल्दी बन जाता है जदा टाइम नहीं लगता है और बहुत ही स्व ये कर्ची में उठा के दिखी इस तरीक से डाल दिया और आधा कर्ची डालेंगे बस उतना ही थोड़ा सा फिला देंगे ज्यादा मोटा नहीं रखेंगे तो इस तरीका से देखी मैंने फिला दिया बस बहुत ही आसान है उसको धांगने के लिए जरूत नहीं है आप झांग भी सकते ही लेकिन मैं भीना दीना कभर करके यह पराठा रेड़ी किया था और उब धा affili रयता है आEMADoesा कि सूब ही अ राथ दोगी मैं अईसे अधर ऐसे ही था एकदम और टैश्टी था इसी तो इंटरिक एंड यह देखी हल्ग ai पलट देंगे तो दिखिए मैंने एक तरफ जैसे हो गया दुसरा तरफ पलट दिया और इस तरह से ओलट पलट करके दिखिए यह उपर से कैसे क्रंचिनेस आ रहा है न तो ऐसे हम ओल ग्रीस करेंगे पहुत ही कौम घीबा ओल इसमें यूज होता है और दिखिए आपना बीना ओल घी से भी यह पराठा खा सकते हैं बीना ओल में भी बन जाता है और बहुत ही स्वाधिश्ट दूसरा पराठा मैंने दिखिये बनाया ऐसे ही सेम प्रोसेस से और यह देखिए हलका हलका फूल चुका है तो चलिए प्लेटिंग करेंगे तो यह ना फ्रेंट्स बहुत ही आसान बहुत ही जल्दी यह बन गया दिखिए बहुत कौम समय लगता है सिर्फ सेखने में दो मिन करीब लग जाता है ज्यादा टैमनी लगता है और बहुत ही स्वाधिष्ट बनता है दिखिए ना इसमें कुछ आटा गुंतने का जंजटे ना आलो भरना का जंजटे कुछ भी नहीं बहुत ही आसान तरीका देखिया आलो को मिक्स कर दिजिए खोल बना के बास पराठा सेक द देखिए आप ग्रीन चट्नी का साथ भी खा सकते दही का साथ भी खा सकते और ऐसे भी मैंने तो ऐसे ही खाया पोखुत इस